Hello and good morning to all dear students on Embibe Achieve Bank and Insurance Exam YouTube channel. आपका ढेर सारा स्वागत है Kartik Sir के इस reasoning की क्लास में। आ जाइए सभी लोग जुड़ जाइए। आप सभी को आज के इस session में मैं कराऊंगा बेहतरीन क्वेश्चंस reasoning के जो आपके एग्जामिनेशन में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। तो आप सभी को गुड मॉर्निंग, आप सभी का स्वागत। क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। आज मैं बता देता हूं कि आज क्वेश्चंस मैंने मिक्स फिर से रखे हैं, यानी हर तरीके के क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। Sitting arrangement, puzzle, alphabetical series, coding, blood relation, सारे क्वेश्चंस एक जगह। जहां आपके पैटर्न पर पढ़ाता हूं वहीं मैं ये भी इंश्योर करता हूं कि आपके आने वाले एग्जामिनेशन में आप फुल स्कोर करें और उसके लिए ये मेहनत की जाती है हर दिन। तो आइए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आज भी हम लोग कुछ बेहतरीन सवाल लगाएंगे। आपके स्क्रीन पर पहला प्रश्न आ चुका है। ये सवाल एक मिसलिनियस सीरीज का सवाल है जिसमें आप नंबर सीरीज के क्वेश्चन को देख रहे हैं। लेटर सीरीज से तो बहुत क्वेश्चन आपने इस पर लगाए होंगे, नंबर का भी सवाल आपके सामने है तो इसको जल्दी से सॉल्व कीजिए। और मैं आपसे चाहूँगा आपकी एक छोटी सी हेल्प कि आप इस session को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स तक, अपने दोस्तों तक, ताकि वो लोग भी इस session से जुड़े और कुछ नई चीज़ें सीख पाएँ reasoning में। तो शेयर कीजिए फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम सभी माध्यमों पर, और session को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ करें और लास्ट तक हर एक क्वेश्चन को देखिए, अलग लेवल पे चलेंगे आप अगर आप मेरे साथ जुड़ रहे हैं तो। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, वानी का सबसे पहले आंसर आया है। Now the question is, is she right और नॉट? तो मैं वानी के साथ आ, चलता हूं अभी ऑप्शन नंबर ई पर। आ, प्रकृति कहती हैं कि चार है, वानी का ऐसा मानना है कि छः है। आइए छः की तरफ बढ़ेंगे या चार की तरफ, और हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो बताएं। देखो मैं आपको नंबर के ही द्वारा लेटर वाले भी क्वेश्चन कराता हूं, तो मैंने सोचा क्यों ना नंबर ही दे दिया जाए आपको, लेकिन नंबर में थोड़ा सा आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि आपको लगता है कि ये नंबर कहाँ तक जाएगा। तो मैं आपको बता दूं पहले कि ये नंबर जो जाएगा वो वन से लेकर नाइन तक जा रहा है। इस बात पर फोकस रहिएगा आप। नहीं होता है कि जीरो से लें या वन से लें, जीरो से लेकर कहाँ तक चलें, twenty, twenty five, twenty six, twenty seven, hundred, thousand, lakhs, crore, कहाँ तक जाएं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब ऑप्शन नंबर ई की तरफ रिपर्णा भी चल रही हैं, क्या बात है। बाकी लोग बताएं, विशांक क्या आंसर आ रहा है, अनुराग कहाँ है भाई?
देखिए अगर आप नंबर्स को देखें, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ ताकि आप लोगों को थोड़ा और क्लियर हो, 3 4 6 5 2 8 है ना। तो हमें दोनों तरफ से चेक करना है, राइट। तो चेक कीजिएगा, जब यहाँ से हम चलते हैं तो 8 के बाद 9, फिर इसके बाद 1 2 3 4 5 6 तो है नहीं, 1 के बाद 2 3 4 5, तो एक तो पेयर ये मिला, फिर 6 और 7 है नहीं, 3 के बाद 4 एक ये पेयर मिल गया, 5 6 7 8 एक और पेयर मिल गया, तो 3 पेयर यहाँ से इतने में ही मिल गया, 4 5 6 7 8 एक पेयर और मिल गया, तो ये 4 यहीं हो गया। उसके बाद 6 के बाद 7 8 9 है नहीं, फिर यहाँ 5 से होगा नहीं, 2 से होगा नहीं, 8 से होगा नहीं, 8 के बाद 9, फिर 1 2 3 4 5 6 नहीं, 2 के बाद 3 4 5 6 7 8, देखिए एक पेयर और मिल गया। देखिए ऑलरेडी हमें 5 पेयर यहीं मिल गए, तो जब यही मिल गया हमारे पास 5 पेयर, तो हम आगे और बढ़ने की कोई आवश्यकता हमें है नहीं, क्योंकि ऑप्शन में 4 के बाद ऑप्शन मोर देन 4 है, तो थोड़ा सा हमारा जो भी 10 सेकंड बच जाएगा वो बच जाए तो बेहतर है। यानी आंसर क्या हो जाएगा, more than 4 will be the right choice. और भाई यशी मैम आ चुकी हैं, तो यशी मैम कह रही हैं do like and share this session guys, 150 plus at least required in this session. इससे कम में जब जाती है ना कहानी, तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो एनर्जी इधर से जा रही है उसका कोई रिपल्सन नहीं हो रहा है, उधर से कोई एनर्जी वापस नहीं आ रही है, और वो तभी हो सकती है जब आप ज़्यादा सेशन को देखें, लाइव आएँ ना। रिकॉर्डेड फॉर्म में मेरे साथ इंटरेक्शन नहीं हो सकता, लेकिन लाइव रहेंगे तो वहाँ आपके डाउट्स और वहाँ जो आपको फील आएगा कंपटीशन का वो अलग लेवल पे होता है। So be with me live, live रहिए 10 बजे। अगला सवाल, हर साल SBI PO में ये क्वेश्चंस आ रहे हैं, कौन से? अल्फाबेटिकल सीरीज के। तो इसको पढ़ें, ध्यान से समझें और फिर आंसर करें।
चलिए भाई, please some show some love guys, share कर दो भर भर के। देखिए यशी मैम आपसे रिक्वेस्ट कर रही हैं तो ये काम अब आपको बिना किसी you know time waste किए करना है, एकदम से इमीडिएटली कीजिए। और पहले तो उनका स्वागत हो जाए इस सेशन में, वो आपने नहीं किया, ये बहुत गलत बात है, है ना। If it is possible to make a meaningful word using the third, तो भैया इसमें क्या होता है ना, बड़ा कंफ्यूजन रहता है क्या वर्ड बनेगा, कितना वर्ड बनेगा। तो इसमें अगर आप देखें तो हमें कौन कौन से लेटर लेने हैं, थर्ड लेना है यानी हमें वी लेना है, फोर्थ लेना है यानी हमें आई लेना है, उसके बाद हमें सिक्स्थ लेना है यानी एच लेना है, और हमें एट्थ लेना है यानी ई लेना है। तो इस दिए हुए चार लेटर से हमें एक मीनिंगफुल वर्ड बनाना है। अगर एक वर्ड बनता है तो इस केस में क्या करना है, हमें उठा लेना है कौन सा, यहाँ लिखा होगा then what is the last letter of the word form. तो जो लास्ट लेटर होगा वो कौन सा होगा वो उठाना है। If no such word is formed, कोई भी नहीं बनता है उस केस में mark the answer as Y, और अगर मोर देन वन बनता है तो एक्स आंसर कीजिए। तो अगर आप देखें तो इस दिए हुए जम्बल्ड लेटर से हमारा जो वर्ड बनेगा वो क्या बनेगा, हीव बनेगा, राइट। तो हीव एक वर्ड, मक्खी का छत्ता होता है हीव, अगर किसी को पता नहीं हो, मुझे भी शायद पहले बहुत साल पहले नहीं पता था, अब शायद पता चल गया है। आप बताइएगा हीव का, का मतलब यही होता है या नहीं। सो ई सबसे लास्ट लेटर है ना, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ई। और तो कोई वर्ड मुझे ए रहता तो मैं कुछ बात भी करता, एच ए वी करता, नहीं है, यानी सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन है, वो है option number E which is true in this case. चलिए, मधुमक्खी का छत्ता होता है वो। अगला सवाल है आपके स्क्रीन पर एक पजल का, जिसमें आपको सीक्वेंस में चीज़ों को अरेंज करना है। तो हमारे पास छह लोग हैं, बच्चे हैं जो एक क्लास में पढ़ रहे हैं। हर का अपना अपना हाइट और वेट है। जो सबसे लंबा है वो सबसे भारी नहीं है। उसके बाद यहाँ से आपको इंफॉर्मेशन दी गई है, इस हिसाब से आप जरा अरेंज करके मुझे बताइए क्या आंसर होगा।
छोटा सवाल देखने में है पर इतना भी छोटा नहीं है यह, क्योंकि कंडीशंस लग गई हैं। लाइक पर भी ध्यान दें, लाइक नहीं किया आपने, शेयर कर देना चाहिए था अभी तक तो यार। अब इतने दिन हो गए, अब कितना भी जजमेंट चलेगा मुझे नहीं समझ में आ रहा है। कम से कम पचास प्लस पहुंचाइए भाई। अब अब इस तरीके से तो बहुत नहीं चल सकता है ना। आप लोगों का ढेर सारा सपोर्ट चाहिए अभी मेरे को इनिशियली, क्योंकि जो ये कंटेंट जा रहा है ये वहाँ तक नहीं पहुँच पा रहा है जो मैं सोच कर यहाँ पढ़ा रहा हूँ। और ये तभी संभव है जब आप में से सभी लोग वहाँ तक लोगों को पहुँचाएँ। आपको हर प्रकार के क्वेश्चंस, लेवल ऑफ क्वेश्चंस जो हैं वो आपको हर तरीके के मिल रहे हैं, और ये संभव हो रहा है सिर्फ यहीं Embibe के इस बैंक और इंश्योरेंस चैनल पर। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इसको ज़्यादा फैलाइए। मैथ्स, इंग्लिश, जीए को जो प्यार है वो अब आपको reasoning को भी देना है। चलिए, वानी, प्रिया, रिपर्ना, एक बार सॉल्व करते हैं, देखते हैं क्या आपका आंसर और हमारा आंसर मैच करता है या नहीं। बड़ा ही टेढ़ा प्रश्न है क्योंकि यहाँ पर जो ये बातें लिख दी ना और दो चीज़ों को आपको एक साथ अरेंज करना है, समस्या ये भी है, वेट भी है और हाइट भी है। तो आइए समझते हैं इसको। पहले जो जो डेटा दिया है वो वो डेटा उठा लेते हैं। कहता है टी जो है वो टॉलर देन पी है, ठीक है, और एक इसके साथ और बनेगा डेटा, वो बनेगा किस चीज़ का, वो वेट वाला बनेगा, बट लाइटर देन आर है, यानी R is heavier than T है, ठीक। तो ये जो मैं बना रहा हूँ इधर, ये हाइट वाला इंफॉर्मेशन है और ये जो है ना ये वेट वाला इंफॉर्मेशन है यहाँ पर। अब नेक्स्ट लाइन क्या है, Q is taller than S and P, Q S से भी बड़ा है, Q P से भी बड़ा है, दोनों से बड़ा है। एंड मतलब Q is heavier than T and V, Q T से भी भारी है, Q V से भी भारी है। फिर कहता है P is lighter than S, यानी S P से भारी है, और T is heavier than V, और T V से भारी है, ठीक है। ये वेट वाला एक तरफ चल रहा है। अब इधर देखिए, S is taller than V, S T से लंबा है, and Q is not the tallest, और Q टॉलेस्ट नहीं है। तो हमारे पास ये डेटा हाइट का आ गया और ये डेटा आ गया वेट का। अब अरेंज कर लेते हैं। चलिए, याद रखिएगा जो टॉलेस्ट होगा वो हेवीएस्ट नहीं होगा। तो अब जब मैं यहाँ देख रहा हूँ तो एक बात तो क्लियर है कि Q की वैल्यू P से बड़ी है और T की वैल्यू भी P से बड़ी है। Q चूंकि टॉलेस्ट नहीं है तो ऐसा हो सकता है कि Q को मैं ऐसे कर दूं और Q is greater than S है, S is greater than T है, T is greater than P है, तो यहाँ कौन आ जाएगा फिर R, क्योंकि Q टॉलेस्ट नहीं है। अच्छा, जैसे ही R यहाँ आ गया, R हो गया टॉलेस्ट, यानी वो हेवीएस्ट नहीं हो सकता। तो इस केस में ज़रा देखिए क्या है भाई, किसको किसको कनेक्ट किया जा सकता है। आइए कनेक्ट करते हैं। मुझे दिख रहा है आर बड़ा है टी से, क्यू बड़ा है टी से, क्यू बड़ा है वी से। तो एक बात तो ये है कि टी बड़ा है वी से और क्यू बड़ा है, अच्छा इसमें आर को हम पीछे रखेंगे कहीं, मैं यहाँ से लेता हूँ, अगर एस पी कनेक्ट करेंगे, how many of them are heavier than T. अच्छा हेवियर की बात करिए तो इसमें हम कनेक्शन ढूंढ लेते हैं। आर ग्रेटर देन टी है, क्यू, अच्छा आर तो बड़ा नहीं हो सकता, S is greater than P है, ये इधर बन रहा है, यहाँ जो जो कनेक्शन है पहले वो कर लेता हूँ मैं। Q is greater than T, T is greater than V, और एक चीज़ है S is greater than P, ये वाला, इसका कहीं लिखा है S is taller than V तो लिखा है, इनको कनेक्ट करना है अपने को। एस पी और कहीं मिल नहीं रहा है। Q is taller than S and P, okay, and heavier than T and V, P is lighter than S, T is heavier than V, S is taller than V and Q is not the tallest. तो ये तीन तो बन रहा है क्यू टी वी। उसके बाद आर भी टॉलेस्ट है, एस पी की अगर बात करें तो ये कहाँ आएंगे वो मुझे देखना है, कहीं कोई मिसिंग डेटा तो नहीं है। ये देखिए T is taller but lighter than R, okay, तो आर मान लीजिए यहाँ पर तो होगा नहीं, ये हो सकता है कि क्यू ऐसे हो जाए, आर क्योंकि आर ऑलरेडी टॉलेस्ट है तो हेवीएस्ट नहीं हो सकता, ये टी हो जाएगा, यहाँ वी हो जाएगा। एस और पी का कोई कनेक्शन दिख रहा है क्या? नहीं, ऐसा नहीं है, कहीं कुछ लिख नहीं रहा है एस और पी का। टी टॉलर है, लाइटर देन आर है, means T is lighter than R, okay. Q is taller than S and P, heavier than T and V, okay. P is lighter than S, okay. S is taller than V and Q is not the tallest. ये दोनों का डेटा नहीं है, S is lighter than P वाला, यहाँ पर ये डेटा फिक्स नहीं हो पा रहा है। एस पी बॉटम या टॉप पे भी हो सकता है क्योंकि वो तो पता नहीं चल रहा है एग्जैक्टली। और यहाँ लिखा है tallest can't be the heaviest, तो चलिए मैं उसको तो हेवीएस्ट नहीं बना रहा हूँ, ऐसे क्यू आर टी वी कर दे रहा हूँ। एस पी आगे भी हो सकता है, एस पी पीछे भी हो सकता है, राइट, क्योंकि इसके पीछे का कोई रिलेशन इसमें दिख नहीं रहा है, ये बिल्कुल अलग छटा हुआ है इनसे। सो, अगर मैं देखूं तो एग्जैक्ट बता पाना थोड़ा मुश्किल है। एस टॉप नहीं, एस बॉटम पे भी हो सकता है, दोनों हो सकता है।
P lighter than S है, हाँ वही लिखा है मैंने, S, S is greater than P, similar data लिखा है मैंने। ये जो आप देख रहे हो ना, ये इधर भी हो सकता है क्योंकि इनमें तो कोई बात कही नहीं गई है। ये बस एक लाइन थी हमारे पास कि जो आर होगा वो सबसे हेवीएस्ट नहीं होगा, वो तो हम कर दे रहे हैं, लेकिन इस एस पी को इधर भी लगाया जा सकता है और इधर भी लगाया जा सकता है। तो ये बता पाना कि how many heavier than T थोड़ा मुश्किल है, या तो तीन हो सकता है या तो एक हो सकता है, है ना, या तो ये आंसर हो सकता है या तो ये। कैसे? अगर मैं इधर एस और पी को लगा दूं मान लीजिए, तो फिर तो तीन लोगों से वो क्या हो गया, हेवियर हो गया। और अगर लगा दूं इधर एस और पी को, तो इस केस में वो एक आदमी से हेवियर हो जाएगा। यानी या तो ए या तो सी इसका सही जवाब होना चाहिए, लेकिन अभी हमारा आंसर क्या है, नन ऑफ दीज। सो जिसका जिसका अलग अलग फोर्सफुली आंसर आया था, मैं आपसे यही कहूँगा कि आप अपना आंसर अब बदल सकते हैं। मेरे हिसाब से तो यही आंसर है। अच्छा चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए, सॉल्व कीजिए। डेटा सफिशिएंसी का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, सॉल्व करें और बताएं क्या आंसर आ रहा है। अच्छा लग रहा हो क्वेश्चन का लेबल, मजा आ रहा हो तो प्लीज शेयर कीजिए, ज़्यादा शेयर कीजिए। अभी भी बहुत कम लोग हैं यार। दस बजे तो यशी मैम ने, बताइए इस reasoning के लिए यशी मैम ने कहा कि सर मैं दस बजे क्लास नहीं लेती हूँ, आप पढ़ाइए reasoning दस बजे। इतने बड़े त्याग का अगर ये परिणाम आएगा तो बड़ा मुश्किल है। और उस जिम्मेदारी को मेरे हिसाब से मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि ये आप तक निर्वहन करूँ, और आपकी एक जिम्मेदारी बनती है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बता देना कि आओ पढ़ो, बेहतरीन क्वेश्चन सॉल्व कर लो, एक session में ही पता चल जाएगा आपको लेवल बाकी यहाँ का क्या क्या चल रहा है, यहाँ क्या चल रहा है। दैट्स वेरी सिंपल। वो जजमेंट आपका है। किस डायरेक्शन में क्यू है फ्रॉम पी। अब सफिशिएंसी है, यानी कि मुझे पहले तो ये देखना है कि इन दोनों डेटा में क्यूपी है या नहीं। यहाँ तो क्यूपी है और इसमें क्यूपी है ही नहीं। एक बात बताइए, तो ये तो ऐसे ही पी है पर क्यू का कोई नामो निशान नहीं है। दूसरा वाला डेटा तो यूं ही कह देंगे कि not sufficient, individually not sufficient, right, गया। अब पहले वाले से देखिए, Q is towards north of O, ऐसे है, और विच मतलब O is to the east of P, P के ईस्ट में है, तो आप आसानी से आप Q का P से या फिर P का Q से जिससे भी पूछ रहा है आप रिलेशन निकाल सकते हैं। यानी पहला वाला तो सफिशिएंट हो गया। यानी the right answer of this question is option number A, which is true, correct है, सब लोग सही जा रहे हैं। अगला सवाल।
कितने लोग इस रो में बैठे हैं आपको बताना है। दो डेटा है आपके पास, डेटा सफिशिएंसी का ये सवाल मैं बताते जा रहा हूँ, जो मैं कराता हूँ वो बोलता रहता हूँ मैं, सुनते रहिए। डेटा सफिशिएंसी, इनइक्वलिटी तो आज शायद ना मिला आपको, सिलॉक से क्वेश्चन भरे मिल जाएंगे, sitting, puzzle, alphabetical miscellaneous series, coding decoding, direction, हर कुछ आपको मिल जाएगा एक ही session में। चलो, ओनली टू, वानी कह रही हैं both, Vishank only two, Riparna only two. देखिए फिर क्या आंसर आ रहा है। कहता है ऐसे कितने लोग, मतलब कितने लोग हैं इस रो में आपको ढूंढना है, है ना। तो मैं देखता हूं पहले कि पहला वाला डेटा सफिशिएंट है या नहीं है। तो कहता है ए जो है वो सिक्सटीन्थ फ्रॉम राइट एंड है, तो ए की वैल्यू सिक्सटीन्थ है राइट एंड से, और एम जो है वो लेफ्ट एंड से एट है, एम लेफ्ट हैंड से एट है। हमने पढ़ा था कि अगर मुझे टोटल नंबर निकालना है ऑर्डर एंड रैंकिंग में, तो टोटल नंबर का फॉर्मूला ये होता है कि हमें अगर दो लोगों की बात की गई है तो फिर मुझे उसके मिड नंबर की भी वैल्यू पता होनी चाहिए। मतलब इससे दो फार्मूला निकलते हैं टोटल नंबर के, rank of A plus rank of B, ये हमें पता होना चाहिए, तभी हम टोटल नंबर निकाल सकते हैं। और उसके बाद उसमें ये वाला भी हमें क्या करना पड़ेगा, जोड़ना पड़ेगा। मतलब ये जोड़ दीजिए, ये जोड़ दीजिए, मिड नंबर जोड़ दीजिए, तो आपको क्या मिल जाएगा, तो आपको यहाँ से टोटल नंबर ऑफ क्या मिल जाएंगे, लोग मिल जाएंगे, आठ मिड और ये, ठीक। वो तो हमें दिया नहीं है, दोनों लोग का रैंक तो दिया है लेकिन मिड में कितने लोग हैं वो नहीं दिया। ये जो मैंने निकाला है वो टोटल नंबर तब है जब हमें कोई ओवरलैप केस नहीं मिल रहा है। ओवरलैप केस के केस में टोटल नंबर का फॉर्मूला बदल जाता है। ओवरलैप के केस में क्या होता है, जो हमारा मिड नंबर है, या फिर आप ऐसे कह लीजिए टोटल नंबर जो है ना उसको आप यहाँ से ले जाके उधर रख दीजिए और मिड नंबर को इधर ला दीजिए, तो rank of A plus rank of B जो हमारी वैल्यू होगी उसमें से हम माइनस कर देंगे क्या, मिड नंबर प्लस टू कर देंगे ऐसा ये। सो हमें क्या मिल जाएगा वहाँ से, मिनिमम टोटल निकल कर आएगा। तो मिनिमम और मैक्सिमम टोटल की वैल्यू निकालने के लिए हमें मिड नंबर चाहिए, तो मिड नंबर तो है नहीं। अब जब मिड नंबर नहीं है तो ये तो पॉसिबल होगा नहीं कि यहाँ से निकाल लें।
अब आइए इसमें दूसरा, अब यहाँ एक ही व्यक्ति की रैंक दोनों तरफ से दी गई है, तो इसका एक फॉर्मूला होता है टोटल नंबर निकालने का। जब एक व्यक्ति की रैंक दोनों तरफ से दी गई हो तो total number is equals to rank of person from left plus rank of person from right minus one. ये फॉर्मूला लगा लेंगे तो आपका निकल जाएगा टोटल। और आप देखिए है भी, लेफ्ट से भी रैंक है, राइट से भी रैंक है एक ही, तो टोटल निकल जाएगा। अब इसको निकालने की ज़रूरत नहीं है कितना आ रहा है क्यों आ रहा है, हमारे पास डेटा सफिशियंट है दूसरे वाले में, hence only two will be sufficient to answer. ऐसे नेक्स्ट, थोड़ा देखने में बड़ा है ये और आसान सा डायरेक्शन का सवाल है। समय सीमा के काफ़ी बाद आते हैं अनुराग, चौबीस मिनट बाद। <laughs> समय सीमा निर्धारित की गई है दस। अच्छा, मेरी क्लास में ये है कि मैं खड़ा रहता हूँ आगे यहाँ, प्रबल सर छोड़ेंगे फिर मेरी क्लास तुरंत चालू हो जाती है। इस बात का ध्यान रखेंगे सभी लोग, समय पर रहने की पुरानी आदत है। चलो भाई बताओ, सवाल तो अभी मैंने पूछा है क्या, इधर पूछ तो लिया है, in which direction is point B with respect to point Y. आप आंसर निकाल के तैयार रहो, कमेंट बॉक्स में बता दो, चैट बॉक्स में। एक नंबर में ये सवाल पूछा जाएगा आपसे इतना बड़ा, इसके पीछे का लॉजिक क्या है? आपका टाइम किल करना बस। नॉर्थ ईस्ट विशांक का आंसर आ रहा है। बाकी लोग, वानी का आंसर भी नॉर्थ ईस्ट है। Okay, Triparna north east.
राधिका ओनली वन नहीं, ओनली वन नहीं, आप अच्छा पीछे वाले का जवाब दिया उन्होंने। Nasreen north east, Prakriti north east, ठीक है। चलिए सॉल्व कर लेते हैं, देखते हैं क्या आंसर आता है, क्या नॉर्थ ईस्ट सही है या नहीं। एक आदमी है वो from point F drives toward south for three kilometres. तो ये एक मान लेते हैं यहाँ एक कोई पॉइंट है, यहाँ से वो पॉइंट एफ से वो नीचे की तरफ तीन किलोमीटर जा रहा है, तो ये तीन किलोमीटर, पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है, थोड़ा बीच में बनाया जाए इसको। यहाँ एफ से तीन किलोमीटर चला वो और कहाँ पहुँचा है, बी पर, ठीक है। उसके बाद वो लेफ्ट टर्न लेता है यानी इधर की तरफ और बारह किलोमीटर चलता है, बारह किलोमीटर चलाकर पॉइंट एच पर पहुंचा दीजिए इसको। उसके बाद then he takes a right turn, फिर नीचे की तरफ लीजिए इनको और आठ किलोमीटर चला चला दीजिए इनको और ये पहुंच जाते हैं फिर पॉइंट आर पर, ठीक। उसके बाद कहता है from where he takes a right turn. अच्छा, अब जब ये राइट टर्न ले रहे हैं यानी इधर की तरफ जा रहे हैं और कितना चल रहे हैं, and he walks how many metres, देखिए जरा, he takes drive where he takes a right turn and again drive six kilometre. Six kilometre का मतलब है कि यहाँ से अगर आप देखें तो ये छः किलोमीटर कुछ यहाँ जाएगा, है ना, आधा, पूरा नहीं जाएगा, दैट्स सिक्स किलोमीटर. फिर उसके बाद कहता है he then drives five kilometre after taking a right turn at point J. ठीक है, तो ये पॉइंट जे है और यहाँ से इसने राइट टर्न लिया है यानी ऊपर की तरफ और पाँच किलोमीटर ड्राइव कर रहा है यानी आठ से बहुत पहले ही रुक जाएगी वैल्यू। और उसके बाद ही रीचेस पॉइंट एन, तो ये वाला जो पॉइंट है वो एन है, ध्यान से देखते रहिएगा। At this point he takes a left turn and drives eight, तो आठ और छः चौदह हो जाएगा ना, थोड़ा सा बाहर चला जाएगा इतना, दो, ये वाली वैल्यू दो किलोमीटर ज़्यादा हो जाएगी। तो मैं ये लिख देता हूँ यहाँ पर छः और ये दो टोटल आठ, ठीक। तो एट आ, कितना चला, वी, पॉइंट वी पर पहुँच गया, ओके पहुँचा दिए भाई। उसके बाद कहता है where he takes a right turn यानी ऊपर की तरफ and drives two kilometre to reach point K. देखिए पाँच और तीन, अभी तीन बचा है यानी अभी भी एच के बराबर नहीं जाएगा, इससे थोड़ा पहले ही रुकेगा और ये पॉइंट के पर पहुंच जाएगा। He finally stops at point Y which is three kilometre, क्या है, which is three kilometre to the west of point K. तो के के थ्री किलोमीटर वेस्ट में जाइए और यहाँ पर आप पहुंचेंगे पॉइंट वाई पर। सवाल ये था, अच्छा नहीं भाई ऐसा ना हो कि आप किसी ग्रुप में ब्लॉक हों, पढ़ने वाले बच्चे हैं आप लोग, पढ़िए, ज़रूरी नहीं है कि इतना कर दें कि वो किसी भी चीज़ की हद हो जाए। डोंट वरी अबाउट दिस, एक बार कर दिया बहुत है, आने वाले आएंगे, नहीं आने वाले।
भगवान उनको खूब तरक्की दें, आगे बढ़ें, और इससे ज़्यादा एक टीचर अपने बच्चों के लिए क्या काम ना कर सकता है। देखिए नेक्स्ट क्या है, in which direction is point B with respect to Y. Y के संदर्भ में पॉइंट बी कहाँ है, तो ये रहा बी, और वाई के संदर्भ में जब जाएंगे ना तो ऊपर की तरफ जाना पड़ेगा क्योंकि एक किलोमीटर का डिफरेंस है, तो ये हो जाएगा नॉर्थ ऊपर, और अगर राइट साइड में जा रहे हैं तो ईस्ट होता है, नॉर्थ ईस्ट। यानी जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर क्या है, अभी तो मुझे भी नहीं पता है, ये है C, option number C will be the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। सिलॉक्स के वो बेहतरीन सवाल आपके स्क्रीन पर, सॉल्व करें और बताएं क्या होगा इसका जवाब। हम्म, ओनली टू, वानी, विशांक, नसरीन, रिपर्णा, मद-, मधुरा और महिमा। वेरी गुड। देखिए बनाते इसको। आज एक इसमें ऐसा सवाल है जो मेरे कंसेप्ट को कन्फ्लिक्ट करता है, तो उस पर भी ध्यान देंगे ज़रा, लेकिन अभी फ़िलहाल उस पर पहुंचते पहुंचते इधर देख लेते क्या है। ओनली अ फ्यू का मतलब सम और सम नॉट होता है, जैसा कि आप सभी जानते हैं। तो कुछ रेडिएटर्स जो होंगे वो इंजन्स होंगे और कुछ रेडिएटर्स इंजन नहीं होंगे, ये हमारा पहला डेटा। फिर कहता है कुछ इंजन्स जो होंगी वो बैटरीज होंगी, और कहता है सारी की सारी जो बैटरीज हैं वो क्या हैं, कंप्रेसर्स हैं। तो ये हमारा फिगर बन गया। अब सवाल है कोई बैटरी रेडिएटर नहीं है, कोई बैटरी रेडिएटर नहीं है, ये हम नहीं जानते क्योंकि रेडिएटर से बैटरी का कोई रिलेशन है नहीं। तो हमारा आंसर हो जाएगा कांट से फॉल्स। यही पॉसिबिलिटी में होता तो देखते ट्रू होता। फिर फिर कहता है कैन लगाना, देखिए जब भी कैन लगे ये पॉसिबल वर्ड हो जाता है। तो कहता है some compressors are radiator, compressor का रेडिएटर से रिलेशन है क्या, कोई है कोई रिलेशन? हमने क्या कहा, पॉसिबिलिटी अभी हम भूल जाते हैं, बस देखते हैं कंप्रेसर का रेडिएटर से रिलेशन है या नहीं। तो दोनों गोले बिल्कुल अलग अलग हैं। जब दो गोलों के बीच में अगर बात की जाए, जिस गोले पे आप हैं, मान लीजिए अर्थ है और हम बात कर रहे हैं वेनस की, तो आप कभी तो वेनस पे गए नहीं, तो कुछ भी संभव है आपके लिए वेनस पे। तो हो सकता है पानी हो, हो सकता है बर्फ हो, हो सकता है ये हो, हो सकता है वो हो, यानी हो सकता है। तो जहाँ हम नहीं जानते वहाँ हर चीज़ हो सकती है, यानी ये क्या होगा, पॉसिबल हो जाएगा। Hence only two follows will be the right answer, और आप लोग बिल्कुल सही थे। नेक्स्ट।
चलिए ओनली वन सबका आंसर आ रहा है। अब देखते हैं ओनली वन सही है या नहीं। कहता है ओनली अ फ्यू ब्रेक्स, मतलब कुछ ब्रेक एक्सल हैं और कुछ ब्रेक एक्सल नहीं हैं। फिर कहता है सारा का सारा जो एक्सल है वो क्या है, पिस्टन्स हैं, और कोई भी जो पिस्टन्स हैं वो क्लचेज नहीं हैं। ये आपका फिगर है। अब पहला नो क्लच इज एक्सल। भाई एक बात बताइए, जब पूरा का पूरा पिस्टन क्लच में नहीं जाएगा तो उसका जो इतना सा भाग है वो भी तो उसमें नहीं जाएगा। मतलब कहने का है कि अगर आप घर में नहीं हैं तो आपका हाथ भी तो घर में नहीं होगा। तो वही बात है, अगर पूरा पी सी में नहीं जाएगा तो पूरा ए भी सी में नहीं जाएगा और पूरा सी भी ए में नहीं जाएगा। हेंस ये वाली चीज़ तो बिल्कुल सही है। अब यहाँ कैन भी लिखा है, ध्यान दीजिएगा, पॉसिबिलिटी के बारे में बात हो रही है। तो सम ब्रेक्स आर पिस्टन, देखिए ऑलरेडी जो ये कुछ ब्रेक है ना, या अगर आप ये वाली चीज़ को ध्यान से देखें, ये वाला पार्ट ऑलरेडी आप देख सकते हैं कि कुछ ब्रेक पिस्टन है, और जब जो चीज़ होती है तो उसमें हम पॉसिबिलिटी नहीं लगाते, उसमें फिर ये नहीं कहते हो सकता है, वो है फिर। तो ये वाली चीज़ क्या हो जाएगी, डेफिनेटली फॉल्स है, इसलिए फॉल्स हो जाएगी पॉसिबिलिटी में। हेंस ओनली वन फॉलोज आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, इसको सॉल्व कीजिए। Vishank only one, Prakriti only one, Vani only one, Nasreen only one.
परमजीत वन, ठीक है। देखिए क्या वन होगा या नहीं, एक बार चेक कर लेते हैं। सारी की सारी सील्स की तो बात नहीं है, लेकिन कुछ सील्स जो हैं वो एंजल फिश हैं और कुछ सील्स एंजल फिश नहीं हैं। फिर कहता है no angel fish is stingray, कोई भी एंजल फिश स्टिंगरे नहीं होगी, और no stingray is what, star fish. ठीक, ये आपका फिगर बन गया। अब सवाल है कि क्या कुछ एंजल फिश की स्टार फिश होने की संभावना है। ध्यान दीजिएगा, जनरली यहाँ लोग एरर करते हैं, उनको लगता है कि नो एंजल फिश इज क्या है, स्टिंगरे है, और no stingray is star fish है, इसका मतलब no angel fish is star fish भी होगा। वो मैथ का कैलकुलेशन लगाते हैं कि no is B, no B C means no is C. ये नहीं होता यहाँ पर, ये रिलेशन है, इन दोनों के बीच में पता है, इन दोनों के बीच में पता है, लेकिन इन दोनों के बीच में हमें कोई रिलेशन नहीं पता। और जब इन दोनों के बीच में कोई रिलेशन नहीं पता तो चाहे आप जो पूछ लीजिए पॉसिबिलिटी में सब ट्रू होगा। यानी पहला तो ट्रू हो गया। दूसरा, सारे सील्स का स्टिंगरे होने की संभावना, देखिए सारे सील्स का स्टिंगरे होने की संभावना पूछ रहा है, तो देखो ये भाग जो है ना यहाँ पर स्टिंगरे का, सील्स का, ये वाला भाग इसमें नहीं जाएगा, इसमें इसमें नहीं जाएगा, और कुछ भाग यहाँ पर आप देख सकते हैं कि है इसमें, तो जैसे ही ये वाला भाग इसमें आ गया, यानी कुछ सील्स का ये जो पार्ट है ना वो कभी स्टिंगरे में जा ही नहीं सकता। तो सारा हम कैसे डाल दे सील्स को, ये पॉसिबल नहीं है हमारे लिए, और पॉसिबल नहीं है, हेंस इट इज फॉल्स। फिर से सुन लीजिए, चूंकि सील का कुछ भाग इसमें है, एंजल फिश में है, और ये पूरा का पूरा एंजल फिश क्या ये स्टिंगरे में नहीं जा सकता, तो ये जो भाग है सील का, ये जो कुछ भाग है सील का, वो कतई स्टिंगरे में नहीं होगा, हेंस ये वाली वैल्यू क्या हो जाएगी, फॉल्स। बहुत तेजी में, बहुत तेजी में, लेकिन कुछ लोगों का आंसर गलत आ रहा है, उनको भी सही करते हुए चलना है। हम तो देखो कभी मेरा इससे पहले जो मैं पढ़ाता था, अगर वहाँ आपकी आपको वीडियो दिख जाए फिर मेरी स्पीड बहुत खतरनाक है भाई। I was a student like you, I was preparing for banking exam, so it's it's very simple, you can't crack bank exam without speed, that I have, but मैं सोचता हूँ कि थोड़ा क्लियर करते चला जाए। अब यहाँ लड़ाई होगी। हाँ ये बात आपने सही करी, थोड़ा पीछे चल रही है वो। अब यहाँ मेरे कंसेप्ट से कन्फ्लिक्ट होगा। अब ये कहते हैं जो केवल टर्टल क्रैब है तो क्रैब क्रैब कहीं जाएगा ही नहीं। और देखिए कहता है कुछ डॉल्फिन्स क्लोन फिशेज हैं और कुछ डॉल्फिन क्लोन फिशेज नहीं हैं। सारी की सारी जो क्लोन फिशेज हैं वो हैं टर्टल, और ओनली टर्टल इज क्रैब, मतलब ऑल क्रैब्स आर टर्टल। अब मैं ये कहता हूँ कि क्रैब का जो ये पार्ट है ना, क्रैब ना तो इस क्लोन फिश से रिलेट करता है ना तो इस डॉल्फिन से रिलेट करता है, तो मेरे लिए तो ये पॉसिबिलिटी में चला जाता है। लेकिन नए ज़माने के नए टीचर्स कहते हैं कि जब ये ओनली हो गया तो ये और किसी में जाएगा ही नहीं, है ना। लेकिन मेरे पास उसका बहुत साधारण सा एग्जाम्पल है, शायद मैंने एक दिन पहले कुछ दिया भी था, क्योंकि आपका अभी एग्ज़ाम है और मैं नहीं चाहता हूँ कि उसमें कोई और, ये जब SBI PO तक ख़त्म हो जाए तो मैं आपको बता दूंगा वो कैसे होता है और क्यों अभी जो बताया जा रहा है उसमें मुझे हमेशा से डाउट रहा है और मैंने अभी तक उसको माना नहीं है, क्योंकि एग्ज़ाम में भी यही चीज़ चलती है जो मैं आपको बता रहा हूँ। फिलहाल चलते हैं ट्रेंड के साथ। Some crabs are dolphin is a possibility नहीं हो सकता भाई, क्योंकि क्रैब कहीं और जाएगा ही नहीं as per the new rule. So ये अभी कैंसिल हो गया। All turtles can be dolphin, सारा टर्टल डॉल्फिन हो जाएगा। तो देखिए सारा टर्टल का डॉल्फिन होने का कहानी जो है, अभी हमारे पास क्या पता है कि कुछ टर्टल्स जो हैं वो डॉल्फिन हैं। क्या है? कुछ टर्टल्स डॉल्फिन है, लेकिन वो सारा टर्टल की बात कर रहा है। अब उस टर्टल में एक्चुअली ये भी है, समझ रहे हैं आप कौन? क्रैब। और ये क्रैब एक्चुअली कहीं और नहीं जाएगा, उस वजह से ये कहेंगे ये भी फॉल्स है। ये नए ट्रेंड के लोग कहते हैं। मैं क्या कहता हूँ, ये जो क्रैब है ना, इसका कोई रिलेशन नहीं है इन दोनों से, तो ये भी पॉसिबल है। और कुछ जो टर्टल्स हैं वो डॉल्फिन्स हैं और वहाँ सारे टर्टल की बात कर रहा है, तो ये भी पॉसिबल है। तो for me both are true and for new trend both are false. तो अभी आप लोगों को आंसर क्या लेना है, बोथ आर फॉल्स ले लीजिए, लेकिन धीरे धीरे इस ट्रेंड को फिर से मैं बदलूंगा, क्योंकि मैं बैंकिंग में फिर से जब आ गया हूँ तो अब मैं इसको वहीं ले जाऊंगा जो सत्य है, जो सही है। तो अभी के लिए नाइदर नॉर, पर आगे के लिए both follows will be the right answer. Next question. हाँ वो जा सकता है, यही तो बात है। एक एग्जाम्पल दूंगा, उसको जो काट दिया फिर मैं मान लूंगा कि ये जो पहला वाला जो अभी चल रहा है एग्जाम में, मतलब लोग पढ़ा रहे जो, वो सही है। एक एग्जाम्पल है मेरा, कोई काट के दिखाएगा। हाँ एग्जाम में फॉलो वाला ही करके आना है।
अरे बिसांक मैं बता रहा हूँ ना यार, अब अपने हिसाब से लोगों ने देखो कुछ नया बताना था, मार्केट में कुछ नया ले आना है, तो उन्होंने क्या कर दिया, उन्होंने अपनी कुछ कहानियाँ बना दी, स्टेटस बना दिया भाई, जबकि वो है ही नहीं। सत्य तो ये है कि एग्जाम में जो सही होता है वो लीजिए ना आप, अपने हिसाब से रूल बना दिया। अब आई बी पी एस तो आपको फॉलो नहीं करेगा, एस बी आई तो आपको फॉलो नहीं करेगा ना, उनके अपने रूल्स हैं। मैं बताऊंगा एग्जाम में क्या करना है, एग्जाम में बोथ फॉलोज करना है महिमा। हम्म, यहां तक पढ़ लिए बारह लोग। A B C D E F जो हैं वो साउथ देख रहे हैं और P Q R S T U north देख रहे हैं। चलिए अब आपके स्क्रीन पर डेटा है, इसको सॉल्व कीजिए। <laughs> हाँ जी, बताएगा कोई?
Okay, B F A south facing west to east और Q R S T S Q R U P T S north facing, B F A E D C, अच्छा west to east, okay good. और बाकी लोग क्या कह रहे हैं भाई? B F A E D C Q R U P T S, Mahima similar है एकदम, बहुत बढ़िया। बाकी लोग क्या बोल रही है पब्लिक, जल्दी जल्दी बताइए। सेम है, ठीक है। प्रकृति देखो क्या है, कहता है R sits third to the left of T. अब मुझे पहले ये देख लेना है कि कौन किधर है, तो A B C D south facing है, चलो अच्छा है उन्होंने लिख दिया तो मेरे लिए काम आसान हो गया। तो A B C D E F ये साउथ फेसिंग है और P Q R S T, P Q R S T और यू है क्या, ये नॉर्थ फेसिंग है, साउथ फेसिंग नॉर्थ फेसिंग। अब मैं इधर बना दूंगा। कहता है R sits third to the left of T and at least one person sits to the right of T. कम से कम एक व्यक्ति टी के बगल में है। अच्छा, तो आइए जरा हम इसको बनाते हैं, ठीक। अब देखो कहता है कि आर जो है वो थर्ड राइट ऑफ टी है, तो R third right of T कब हो सकता है, और लेफ्ट ऑफ टी माफ कीजिएगा, और एक आदमी कम से कम टी के लेफ्ट राइट में होना चाहिए। तो टी के लेफ्ट में जाना है हमें आर को लेकर, तो एक दो तीन, एक तो आर यहाँ हो सकता है, ये मिनिमम वाली बात हो रही है, कम से कम एक, और एक दूसरा और भी हो सकता है डियर स्टूडेंट्स कि मैं यहाँ पर आर को एकदम यहाँ बिठा दूँ तो टी यहाँ हो जाएगा, क्योंकि वो तो कम से कम एक हो ना, at least one person to the right of T होना चाहिए। फिर कहता है the one who sits opposite of R, तो मैं भाई अब ये यहाँ के भी छः लोग बना दिए जाएं ताकि दोनों सवाल फटाफट हो जाए, जो सही होगा वो रख लेंगे, जो कट जाएगा वो कट जाएगा। तो कहता है कि the one who sits opposite of R, मतलब यहाँ sit second to the right of E, तो इधर केस में ये राइट है और ये लेफ्ट है, याद रखिएगा। इस केस में इधर राइट है ये लेफ्ट है, यही एरर होती है इसलिए मैंने लिख दिया। तो जो आर के अपोजिट में है ना वो क्या है, second to the right of क्या है, ई है। तो second to the right of E यानी ई यहाँ होगा तो फर्स्ट राइट सेकंड राइट ये हो जाएगा। इस केस में ई यहाँ हो जाएगा तो फर्स्ट राइट सेकंड राइट ये हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट लाइन क्या है, only one person sits between E and C. E और सी के बीच में एक व्यक्ति बैठता है और कहता है the number of person sitting to the left of C is same as the number of person sitting between the right of P.
ठीक है, अब हमें देखना है कि ई सी को हम कहाँ रख सकते हैं। तो यहाँ पर दो पॉसिबिलिटी है और यहाँ पर भी दो पॉसिबिलिटी है कि only one person between E and C. तो यहाँ भी सी हो सकता है, यहाँ भी सी हो सकता है, यहाँ भी सी हो सकता है, यहाँ भी सी हो सकता है। लेकिन एक बात तो ध्यान दीजिएगा, अगर इस केस में मैं यहाँ सी लेता हूँ तो मुझे फिर यहाँ बी लेना पड़ेगा, एक पॉसिबिलिटी इसकी है। और इस केस में अगर सी यहाँ लेते हैं तो फिर बी यहाँ लेना पड़ेगा। तो आगे बढ़ते हुए देखते हैं क्या और कुछ हो सकता है या फिर और कोई बदलाव कर सकते हैं। एक दूसरी पॉसिबिलिटी इसकी है, वो भी मैं यहीं लगे हाथों ले लूँ ताकि क्लियरिटी बनी रहे। मान लीजिए मैंने सी को यहाँ लिया, दोनों केसेस में फ़िलहाल। उफ, ये गड़बड़ हो गया। चलो फटाफट अब बनाना पड़ेगा वरना मुश्किल ही है अब, समय का अभाव और उसमें ये खेल, बड़ा खेल हो गया ये भाई। चलो एक फटाफट कोई पॉसिबिलिटी ले लेते हैं जो सही हो जाए। वैसे तो दोनों ही लेनी है अभी, लेकिन अब फिर से पढ़ना पड़ जाएगा मुझे। R sits third to the left of T, अच्छा third to the left of T मतलब एक ही आर हो जाएगा। इस हिसाब से यहाँ पर मैं ई को बिठा देता हूँ, तो हमारे पास ई और सी के बीच में एक व्यक्ति का गैप है, तो यहाँ सी हो जाएगा, फिर यहाँ बी हो जाएगा। एक पॉसिबिलिटी ये थी, एक नीचे वाली थी, उसको भी साथ में ले लेना भाई, ठीक है। अब उसके बाद कहता है R sit second to the right of E, हो गया हो गया। Next the number of person हो गया। A sit second to the left of B, A sit second to the left of B यानी ए यहाँ आएगा। अच्छा वो वाला पॉसिबिलिटी खत्म हो गया जब यहाँ बी को आप रख रहे होंगे, क्योंकि उसके फर्दर लेफ्ट में कुछ होगा ही नहीं फिर, तो वो कैंसिल हो जाएगी और ये वाला आ जाएगा। अब next, S sits third to the right of U, अच्छा neither U nor P sits opposite of B, तो S sits third to the right of U का मतलब है कि मुझे अब यू को अगर यहाँ रखूँ, यहाँ इनफैक्ट यहाँ यहाँ नहीं रख सकते, यहीं रखेंगे, फर्स्ट सेकेंड थर्ड यहाँ पर एस आ जाएगा, क्योंकि वो अपोजिट ऑफ ये नहीं हो सकता किसके, बी के। S sits neither U nor sits opposite of B, ठीक है, तो यहाँ पर यू रखिएगा, यहाँ मत रखिएगा भाई, because if you put U here it can, it will be opposite of B, cancel out. अब मैं एक एक पॉसिबिलिटी पे चल रहा हूँ। F sits to the right of D, F sits to the right of D का मतलब है कि आपको फिर यहाँ पर डी रखना पड़ेगा और फिर यहाँ पर एफ रखना पड़ेगा, then only it is possible. Who does not, मतलब D does not sits opposite of S, तो यहाँ पर ठीक है अपोजिट ऑफ एस, ये क्या लिख दिया यार मैंने, माई एरर, अब की बार ध्यान से, वरना कुछ गलत डिलीट हुआ कहानी बदल जाएगी। ये देखो यहाँ पर है, हाँ इस केस में क्या था कि भाई F sits right of D है, तो मुझे क्या करना है, डी को यहाँ रखना है और एफ को यहाँ रखना है। अब जो लाइन थी वो क्या थी कि D who does not sits opposite of S, ठीक है अपोजिट ऑफ एस नहीं है, और कोई लाइन है यहाँ पर पी नहीं बिठा सकते, तो बट ऑब्वियसली पी को यहाँ पर, क्योंकि वो बी के अपोजिट नहीं हो सकता। और यहाँ जो बच गया है वो कौन है, पी क्यू बच गया है, तो यहाँ क्यू रख लीजिए, ये साउथ फेसिंग ये नॉर्थ फेसिंग आपका डेटा। मैंने दूसरी वाली पॉसिबिलिटी नहीं ली, वो भी लेना है आपको actually. So the right figure of this question is this. अब इस पे जो सवाल है उसको फटाफट आप कर लीजिए, बताइए जरा इसका क्या आंसर होगा।
How many person are sitting between B and the one who sits opposite of T? T क्या, T के अपोजिट जो है वो जो है और B के बीच में कितने लोग हैं ये बताना है आपको। चलिए तीन आंसर आ रहा है तो मैं तीन फिलहाल आपके कहने पे ले ले रहा हूँ। I don't know the exact answer. चलिए करेक्ट है। अब ये सवाल है होमवर्क का दोस्तों, बड़ा अच्छा सवाल है ब्लड ड्यूरेशन का। मैं सोच रहा था इसको करा दूं पर ये हो नहीं पाएगा। चलिए इसको सॉल्व कीजिएगा। कम, कमेंट बॉक्स में बहुत कम आंसर आ रहे हैं यार, बहुत कम। ये तीन मतलब कल के क्वेश्चन का दो, दो लोगों ने आंसर दिया, बताओ। फिर या तो मैं दूं ना होमवर्क, ये कह दो आप, है ना। Please try to solve and give the answer. देखो सही है गलत है मैं यहाँ जज नहीं कर रहा हूँ किसी को, मुझे सिर्फ और सिर्फ वो स्टूडेंट चाहिए जो रिस्पॉन्ड करते। देखिए नेचर डिसाइड होता है इससे, रिस्पॉन्सिव नेचर वाले ही स्टूडेंट आगे जाके एग्जाम क्लियर करते हैं, क्योंकि सिस्टम पे आपको जाके आंसर वहाँ भी देना एग्जाम में, यहाँ देंगे तो वहाँ भी देंगे, बड़ा सिंपल लॉजिक है। So I request everyone please try to answer this question in homework. जब मैं दे रहा हूँ तो सॉल्व कीजिए और चैट बॉक्स में ज़रूर, कमेंट बॉक्स में क्लास ख़त्म होने के बाद लिखिए, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना रखते हैं, लेकिन उससे पहले आप ऐप को डाउनलोड करना बिल्कुल ना भूलें। Embibe ऐप ऐसा ऐप है जो कि आपको दिलाता है ना, ना केवल कंसेप्ट, प्रैक्टिस, टेस्ट, आपके बिहेवियर की एनालिसिस। तो इसके साथ जितना आप जुड़ेंगे उतना ज़्यादा ये आपको बताता चला जाएगा कि आगे आपको करना क्या है एग्जाम में और कैसे और बेहतर हो सकते हैं आप। साथ ही साथ Telegram Channel है हमारा बैंक का, Embibe Achieve Bank and Insurance exam, या फिर आप स्कैन करके भी जा सकते हैं, यहाँ से आपको क्लास के लिंक्स, पीडीएफ्स, सारी चीज़ें मिल जाया करेंगी। तो आज के लिए इतना ही डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का ये session अच्छा लगा होगा, वेरिएशन ऑफ क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे। ऐसे ही और क्लासेस और क्वेश्चंस के लिए आप मेरे साथ डेली जुड़िए 10 बजे Embibe Achieve Bank and Insurance exam YouTube channel पर। आज के लिए इतना ही। Keep imbibing, we believe in you.
Keep imbibing. We believe in you.